हेलो विद्यार्थियों, Target with lakshya की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो solid state के इस लेक्चर में अब आप लोग पढ़ेंगे यहाँ पर ठोसों में संकुलन। तो इसके लिए पहले आप एक फिगर ध्यान दीजिए। जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई एक ठोस है, यहाँ पर ये जो है एक ठोस है और इस ठोस में जो है यहाँ पर अवयवी कण जो है व्यवस्थित रहेंगे। तो ध्यान दीजिए, मान लीजिए इसमें अवयवी कण जो है इस प्रकार से व्यवस्थित हैं। ये एक ठोस था और इसमें जो है ये अवयवी कण यहाँ पर व्यवस्थित हैं। तो यहाँ पर जो ये अवयवी कण व्यवस्थित किए गए हैं, इनके बीच में जो है रिक्त स्थान बहुत ही कम होता है, यानी कि इन अवयवी कणों के बीच में जो रिक्त स्थान होता है ये बहुत ही कम होता है। यानी कि आपको इन अवयवी कणों को जो है इस प्रकार से रखना है इसमें कि इनके बीच का जो रिक्त स्थान है ये बहुत ही कम हो। तो इस प्रकार की जो संरचना बनती है उससे हम लोग बोलते हैं निबिड़ संकुलित संरचना। याद रखिएगा, यहाँ पर जो संरचना बनती है उससे बोला जाता है निबिड़ संकुलित संरचना। संकुलित संरचना यानी कि इसे आप बोल सकते हैं Close packed structure, निबिड़ संकुलित संरचना। तो आप बता सकते हैं कि ठोसों में जो है अवयवी कणों को इस प्रकार से व्यवस्थित किया जाता है। ये यहाँ पर क्या है, एक ठोस है और ये यहाँ पर जो है इसमें अवयवी कण दिए गए हैं। तो ठोसों में जो है अवयवी कणों को आपको इस प्रकार से व्यवस्थित करना है कि इनके बीच का जो रिक्त स्थान हो ये बहुत ही कम हो। तो इस व्यवस्था से जो स्ट्रक्चर यहाँ पर बनेगा, यानी कि जो संरचना यहाँ पर बनेगी, उसे ही हम लोग बोलते हैं निबिड़ संकुलित संरचना, यानी कि Close packed structure. और एकक कोष्ठिका में उपस्थित जो अवयवी कण होते हैं उन्हें यहाँ पर हम लोग ठोस गोले के रूप में मानते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए, जैसे कि अवयवी कण यहाँ पर जो दिए गए हैं ठोस गोले के रूप में माने गए हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा कि एकक कोष्ठिका में जो अवयवी कण होते हैं उन्हें ठोस गोले के समरूप माना जाता है। इसमें जो अवयवी कण होते हैं इन्हें जो है एक ठोस गोले के समरूप माना जाता है। और इसकी त्रिज्या आप मान सकते हैं कितनी हो सकती है यहाँ पर, आर। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि एकक कोष्ठिका में उपस्थित जो अवयवी कण होते हैं उन्हें हम लोग ठोस गोले के समरूप मानते हैं। और ठोस गोले के समरूप मानते हुए यहाँ पर जो है तीन प्रकार की संरचनाएं बनाई जा सकती हैं। ये आप लोग याद रखिएगा कि ठोस गोले के समरूप मानते हुए हम लोग तीन पदों में जो है संरचनाएं बना सकते हैं। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिखा गया है कि ठोसों में अवयवी कण, जो आपको ये अवयवी कण दिए गए हैं, इस प्रकार से व्यवस्थित रहते हैं कि उनके मध्य जो है रिक्त स्थान बहुत कम हो। इस व्यवस्था से जो संरचना निर्मित होती है उससे हम लोग निबिड़ संकुलित संरचना यानी कि Close packed structure कहते हैं। इसके अलावा जो है एकक कोष्ठिका में उपस्थित जो अवयवी कण होते हैं उनको जो है ठोस गोले के समरूप मानते हुए तीन पदों में जो है संरचनाएं निर्मित की जा सकती हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा तीन पदों में। पहले तो आप लोग याद रखिएगा एक विमीय निबिड़ संकुलन, पहला होता है एक विमीय निबिड़ संकुलन, एक विमीय निबिड़ संकुलन। और दूसरा होता है द्विविमीय निबिड़ संकुलन, द्विविमीय निबिड़ संकुलन। और इसके अलावा तीसरा होता है आपका त्रिविमीय निबिड़ संकुलन, त्रिविमीय निबिड़ संकुलन, निबिड़ संकुलन। तो इसमें आपका जो ये पहला होता है यानी कि एक विमीय निबिड़ संकुलन, इसमें जो आपके अवयवी कण होते हैं उन्हें जो है किसी एक विमा में यानी कि किसी एक अक्ष पर जो है व्यवस्थित किया जाता है, चाहे आप एक्स अक्ष का प्रयोग करें या फिर वाई का या फिर जेड अक्ष का। तो एक विमीय निबिड़ संकुलन में जो है यहाँ पर अवयवी कणों को किसी एक अक्ष पे यानी कि किसी एक दिशा में जो यहाँ पर व्यवस्थित करना रहता है। द्विविमीय में जो अवयवी कण होते हैं उन्हें हम लोगों को दो दिशाओं में यानी कि चाहे तो आप एक्स वाई का प्रयोग करें या फिर वाई जेड का प्रयोग करें या फिर एक्स जेड का प्रयोग करें, तो इसमें जो है दो विमाओं में अवयवी कणों को व्यवस्थित कराना रहता है। और त्रिविमीय का मतलब होता है यहाँ पर आपको जो है एक्स वाई जेड तीनों अक्षों पर जो है यहाँ पर अवयवी कणों को व्यवस्थित करना रहेगा। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम लोग एक एक करके सभी के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें पहला है यहाँ पर एक विमीय निबिड़ संकुलन, जिसे बोलते हैं one dimensional close packed structure. तो यहाँ पर बात हुई है वन डायमेंशनल की, इसका मतलब यहाँ पर जो है गोलों को व्यवस्थित करने की केवल एक ही विधि है, जिसमें उन्हें जो है एक ही पंक्ति में एक दूसरे को स्पर्श करते हुए व्यवस्थित करना है। तो इसके लिए आप फिगर ध्यान दीजिए तो आप इसे बहुत ही आसानी से समझ लेंगे। जैसे कि मान लीजिए ये यहाँ पर जो है आपको एक पंक्ति दी गई है, इस प्रकार से ये यहाँ पर पंक्ति हो गई। इसमें आपको जो है गोलों को व्यवस्थित करना है और गोलों को इस प्रकार से व्यवस्थित करना है कि वे जो है यहाँ पर एक दूसरे को स्पर्श करें। जैसे कि ध्यान दीजिए, मान लीजिए ये हो गया यहाँ पर पहला गोला, इसके बाद ध्यान दीजिए दूसरे गोले को इस प्रकार से व्यवस्थित करेंगे, इसके बाद जो तीसरा गोला होगा इसे स्पर्श करते हुए, इसी प्रकार से चौथे गोले को यहाँ पर स्पर्श करते हुए, फिर इसके बाद अगले गोले को इसके आगे स्पर्श करते हुए, फिर इसके बाद अगले गोले को इस प्रकार से, फिर इसके बाद इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो है इसमें जितने भी गोले हैं ध्यान दीजिए वे सभी जो है एक ही पंक्ति में हैं, यानी कि एक ही अक्ष पर हैं आप बोल सकते हैं। इसीलिए बताया गया था वन डायमेंशनल, यानी कि यहाँ पर जो है एक ही विमा का प्रयोग करना है, यानी कि एक ही दिशा का आपको प्रयोग करना है। तो जितने भी गोले हैं वो सभी एक ही विमा में हैं, यानी कि एक ही अक्ष पर हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए सभी गोले जो है एक दूसरे को यहाँ पर स्पर्श कर रहे हैं। तो आप बता सकते हैं कि एक विमीय निबिड़ संकुलन संरचना में गोलों को व्यवस्थित करने के लिए जो है केवल एक ही विधि है, जिसमें उन्हें जो है एक पंक्ति में एक दूसरे को स्पर्श करते हुए व्यवस्थित किया जाता है, ये आप लोग याद रखिएगा। और इस व्यवस्था में जो है प्रत्येक गोला जो होता है वो अपने निकटवर्ती दो गोलों के संपर्क में होता है। जैसे कि मान लीजिए अगर हम लोग इस गोले की बात करें तो ये गोला जो है इस गोले के संपर्क में है यहाँ पर, और इधर इस गोले के संपर्क में है, यानी कि प्रत्येक गोला जो है वो अपने निकटवर्ती दो गोलों के संपर्क में होता है। तो आप लोग याद रखिएगा कि किसी भी संरचना में एक कण के निकटतम गोलों की जो संख्या होती है उससे हम लोग उपसह संयोजन संख्या कहते हैं, उससे बोला जाता है उपसह संयोजन संख्या, सह संयोजन संख्या। याद रखिएगा यहाँ पर कि किसी संरचना में एक कण, जैसे एक कण का मतलब ये वाला मान लीजिए आपने कण प्रयोग किया तो एक कण के निकटतम गोलों, तो इस कण के निकटतम गोला कौन सा, एक ये है और एक ये है, तो इस कण के निकटतम कितने गोले हैं, दो। तो याद रखिएगा उन गोलों की जो संख्या होती है उससे हम लोग बोलते हैं उपसह संयोजन संख्या। तो इस गोले में ध्यान दीजिए, यानी कि इस कण के निकटवर्ती कितने गोले हैं, दो, तो यहाँ पर इसकी उपसह संयोजन संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। ये आप लोग याद रखिएगा कि यहाँ पर जो एक विमीय निबिड़ संकुलन होता है इसमें जो उपसह संयोजन संख्या होती है वो कितनी होती है, दो होती है, क्योंकि इसमें प्रत्येक गोला जो है ये अपने दो निकटवर्ती गोलों के संपर्क में होता है, इसलिए यहाँ पर इसकी उपसह संयोजन संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। तो अगर आप इसमें लिखना चाहें तो ध्यान दीजिए, तो वही इसमें लिखा गया है यहाँ पर कि एक विमीय निबिड़ संकुलित संरचना में गोलों को व्यवस्थित करने की केवल एक ही विधि है, जिसमें उन्हें जो है एक पंक्ति में एक दूसरे को स्पर्श करते हुए व्यवस्थित किया जाता है। जैसा कि आपको यहाँ पर बताया गया, यहाँ पर एक ही पंक्ति में जो है सभी गोलों को व्यवस्थित किया जाता है और वे जो है यहाँ पर एक दूसरे को स्पर्श करते रहते हैं। इसके अलावा प्रत्येक गोला जो है वो अपने निकटवर्ती दो गोलों के संपर्क में होता है। इसके अलावा इस संरचना में एक कण के निकटतम यहाँ पर जितने गोले होते हैं उसे हम लोग बोलते हैं उपसह संयोजन संख्या। तो आप लोग याद रखेंगे कि एक विमीय निबिड़ संकुलन में गोलों की जो उपसह संयोजन संख्या होती है वो दो होती है, ये आप लोग याद रखेंगे। अब इसके बाद इसमें है द्विविमीय निबिड़ संकुलन, यानी कि two dimensional close packed structure. तो ये जो होता है दो प्रकार का होता है। इसमें जो पहला होता है वो होता है द्विविमीय में वर्ग निबिड़ संकुलन। तो पहला आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं द्विविमीय विमीय में वर्ग निबिड़ संकुलन, वर्ग निबिड़ संकुलन।
संकुलन। तो ये होता है आपका पहला यहाँ पर द्विविमी में वर्ग निबिड़ संकुलन। तो इससे आप पहले समझिए यहाँ पर फिगर की सहायता से, तो आपको कोई समस्या नहीं होगी। तो जैसे कि मान लीजिए इसमें जो है ठोस गोलों को इस प्रकार से व्यवस्थित करते हैं, जैसे कि मान लीजिए ये यहाँ पर आपका पहला गोला इस प्रकार से यहाँ पर हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए इसमें जो दूसरा गोला होगा इसे स्पर्श करते हुए इस प्रकार से, इसके बाद ध्यान दीजिए ये हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर इसको हम लोग व्यवस्थित कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है पूरी एक पंक्ति बन जाएगी। तो ये हो गई यहाँ पर पंक्ति। तो अब ध्यान दीजिए ये तो हुई एक पंक्ति। इस प्रकार ध्यान दीजिए इसमें आपको बताया गया है यहाँ पर है टू डायमेंशनल, यानी कि यहाँ पर जो गोलों को व्यवस्थित किया जाएगा वो दो विमाओं में व्यवस्थित करना है। तो ये अभी इसकी एक विमा हुई। तो इसे ध्यान दीजिए दूसरे प्रकार से व्यवस्थित करने के लिए सबसे पहले ध्यान दीजिए जो दूसरी पंक्ति है उसे जो है आपको इन गोलों के ठीक ऊपर व्यवस्थित करना है। जैसे कि ध्यान दीजिए यहाँ पर जो पहले गोले थे उसके ठीक ऊपर जो है यहाँ पर सभी गोले आने चाहिए, यानी कि दूसरी पंक्ति जो है आपको इस प्रकार से रखना है कि पहले गोले जो थे उसके ऊपर ठीक दूसरी वाली पंक्ति के गोले आ जाएं। इसी प्रकार से जो अगली पंक्ति होगी उसके गोले जो है ठीक इन सभी गोलों के ऊपर आ जाएं। इसके बाद की जो अगली पंक्ति होगी उसके सभी गोले जो है इन सभी के ठीक ऊपर आ जाएं, यानी कि इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसे जो है व्यवस्थित करना है। तो इसमें ध्यान दीजिए अगर इन गोलों को हम लोग ध्यान से देखें तो इन सभी गोलों के अगर केंद्रों को मिलाते हुए एक रेखा खींची जाए जो पहली पंक्ति में दिए गए तो वो इस प्रकार से होगी। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये इसका एक अक्ष हो जाएगा। इसी प्रकार से ध्यान दीजिए अगर इधर वाले गोलों के केंद्रों को मिलाते हुए हम लोग रेखा खींचें तो वो इस प्रकार से बनेगी। तो अब इसमें आप देख सकते हैं इसमें जो है दो विमाओं का प्रयोग हुआ है, एक यहाँ पर ये वाली विमा और एक ये वाली विमा। तो इसमें ध्यान दीजिए इसीलिए इसे बोला गया था टू डायमेंशनल, यानी कि इसमें जो गोले व्यवस्थित किए जाएंगे वो दो विमाओं में यानी कि दो अक्षों पर यहाँ पर आपको व्यवस्थित करना है। और गोलों को किस प्रकार से व्यवस्थित करना है, यानी कि ध्यान दीजिए यहाँ पर ये जो पहली पंक्ति थी इसके ऊपर जो है आपको दूसरी पंक्ति इस प्रकार से रखना है कि जो प्रथम पंक्ति के गोले थे उसके ठीक ऊपर जो है दूसरी पंक्ति के गोले आ जाएं। इसी प्रकार तीसरी वाली जो पंक्ति के गोले होंगे वो ठीक दूसरी वाली के ऊपर आ जाएं। इसके बाद जो अगली पंक्ति होगी उसके गोले जो है ठीक तीसरी वाली पंक्ति के ऊपर आ जाएं। इस प्रकार से आपको यहाँ पर गोलों को व्यवस्थित करना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर यहाँ पर हम लोग किसी एक गोले पर गौर करें, जैसे कि मान लीजिए हम लोग इस गोले की बात करें तो इस गोले को ध्यान दीजिए आप, ये गोला जो है इस गोले के संपर्क में है, इस गोले के संपर्क में है, इधर इस गोले के संपर्क में, इसके अलावा इधर इस गोले के संपर्क में, यानी कि यहाँ पर एक गोला जो है वो चार गोलों के संपर्क में है। और आपको बताया गया था कि किसी भी संरचना में प्रत्येक गोला जो है जितने गोलों के संपर्क में होता है वो उसकी उपसह संयोजन संख्या होती है, यानी कि यहाँ पर एक गोला जो है वो चार गोलों के संपर्क में है, इसका मतलब इसकी जो उपसह संयोजन संख्या होगी वो कितनी होगी, चार होगी। तो अगर आप लिखना चाहें तो आप बता सकते हैं यहाँ पर उपसह संयोजन, उपसह संयोजन संख्या बराबर चार। तो ये हो जाएगी उपसह संयोजन संख्या। इसके अलावा ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर हम लोग गोलों के केंद्र को मिला दें, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर ध्यान दीजिए इस गोले का केंद्र ये है, इस गोले का केंद्र ये हो जाएगा, इसका केंद्र ये होगा और इसका केंद्र ये हो जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए, अगर इस केंद्र से हम लोग इसको मिलाएंगे तो इस प्रकार से ये बन जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, इधर से हम लोग जब इसको मिलाएंगे तो ये इतना होगा। इसके बाद ध्यान दीजिए इसी प्रकार से आप इसको मिला दीजिए, यहाँ पर ये हो जाएगा। और इसके बाद जो है यहाँ पर इसे भी आप मिला दीजिए, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो आकृति बन रही है एक वर्ग जैसी बन रही है, यानी कि ये यहाँ पर जो बना है ये एक वर्ग बन गया है। इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं द्विविमी में वर्ग निबिड़ संकुलन। यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर इन गोलों के केंद्रों को हम लोग मिला देते हैं तो यहाँ पर जो एक वर्ग जैसी आकृति बन जाती है, इसीलिए इसे बोला जाता है द्विविमी में वर्ग निबिड़ संकुलन। इसके अलावा इसकी उपसह संयोजन संख्या कितनी होती है, चार होती है। इसके लिए आपको याद रखना है कि इसमें एक गोला जो है वो चार गोलों के संपर्क में है, जैसे कि ये पहला गोला, ये दूसरा गोला, ये तीसरा गोला और ये चौथा गोला, यानी कि इन चारों गोलों के संपर्क में है, इसलिए इसकी उपसह संयोजन संख्या यहाँ पर चार हो जाएगी। इसके अलावा ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर जो इसकी पहली पंक्ति है इसे हम लोग मान लें पंक्ति ए, तो जो दूसरी पंक्ति है ध्यान दीजिए सेम इसी प्रकार से है, तो इसे भी आप क्या मानेंगे, ए। तीसरी पंक्ति भी सेम इसी प्रकार से है, तो इसे भी आप मानेंगे ए। चौथी पंक्ति भी सेम इसी प्रकार से है, तो इसे भी आप क्या मानेंगे, ए। तो इसका मतलब आप यहाँ पर इसे बोल सकते हैं ए ए ए ए प्रकार का संकुलन, यानी कि यहाँ पर जो है ए ए ए ए पैटर्न का संकुलन बन रहा है। तो यहाँ पर जो संकुलन का प्रकार होगा वो इस प्रकार से होगा। आप लोग याद रखिएगा कि ए ए ए ए पैटर्न का संकुलन यहाँ पर बन रहा है। तो अगर आप यहाँ पर इसके बारे में लिखना चाहें तो आप इसमें लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए आप इसमें लिखेंगे कि इसमें, इसमें द्वितीय पंक्ति, द्वितीय पंक्ति को प्रथम पंक्ति को प्रथम पंक्ति के संपर्क में, प्रथम पंक्ति के संपर्क में इस प्रकार रखा जा सकता है, इस प्रकार रखा जा सकता है, रखा जा सकता है कि द्वितीय पंक्ति, द्वितीय पंक्ति के गोले प्रथम पंक्ति के, प्रथम पंक्ति के गोलों के ठीक ऊपर हों, ठीक ऊपर हों। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि दूसरी जो पंक्ति है, जैसे कि ये पहली पंक्ति है, ये दूसरी पंक्ति है, ये तीसरी पंक्ति है, ये चौथी पंक्ति है, तो दूसरी पंक्ति को आपको इस प्रकार से रखना है कि जो पहली पंक्ति के गोले थे ठीक उसके ऊपर जो है दूसरी पंक्ति के गोले आए। इसी प्रकार से आपको तीसरी पंक्ति इस प्रकार से रखना है कि ठीक उसके ऊपर ही जो है गोले आए। इसी प्रकार से आपको चौथी पंक्ति व्यवस्थित करना है कि तीसरी पंक्ति के गोलों के ठीक ऊपर उसके गोले आ जाएं। तो इस प्रकार से व्यवस्थित करेंगे। इसके बाद इसमें से किन्हीं चार गोलों के केंद्रों को जब मिलाया जाएगा तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक वर्ग जैसी आकृति बन जाती है, इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं द्विविमीय में वर्ग निबिड़ संकुलन। इसके अलावा इसकी उप सहसंयोजन संख्या चार होती है और इसमें जो है ए ए ए प्रकार का संकुलन होता है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए इसका सेकंड पॉइंट, यानी कि द्विविमीय में षटकोणीय निबिड़ संकुलन, षटकोणीय निबिड़ संकुलन, निबिड़ संकुलन। तो इसके लिए आप फिगर ध्यान दीजिए तो आप बहुत ही आसानी से समझ लेंगे। जैसे कि मान लीजिए आपको ये एक पंक्ति दी गई है और इस पंक्ति में जितने भी गोले दिए गए हैं, ध्यान दीजिए ये वाला जो स्थान होता है इसे हम लोग बोलते हैं अवनमन। तो इसमें दूसरी पंक्ति जो है आपको इस प्रकार से व्यवस्थित करनी है कि सभी गोले जो है इन अवनमनों में आ जाएं। यहाँ पर ये जो दिए गए स्थान इनको बोलते हैं अवनमन। तो इन अवनमन में जो है दूसरी पंक्ति के गोले आने चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए इसकी जो दूसरी पंक्ति होगी उससे आप इस प्रकार से व्यवस्थित करेंगे कि इसके जो गोले होंगे वो पहली पंक्ति के जो अवनमन थे उसमें आ जाएंगे। इसके बाद ध्यान दीजिए जो अगली पंक्ति है उससे आप इस प्रकार से व्यवस्थित करेंगे कि उसके गोले जो है इस वाली पंक्ति के अवनमन में आ जाएं, इस प्रकार से। इसके बाद ध्यान दीजिए जो अगली पंक्ति होगी उससे इस प्रकार से व्यवस्थित करेंगे कि उसके गोले जो है इन सभी गोलों के अवनमन में आ जाएं। तो इस प्रकार की संरचना यहाँ पर बनेगी। तो यहाँ पर ये जो रिक्त स्थान दिख रहा है आपको, इसे हम लोग बोलते हैं अवनमन। तो आपको यहाँ पर जो है अगली पंक्ति को इस प्रकार से व्यवस्थित करना रहता है कि उसके गोले जो है इन अवनमनों में यहाँ पर आके व्यवस्थित हो जाएं। इसके अलावा ध्यान दीजिए इसमें जैसे कि मान लीजिए ये पंक्ति है, इसके बाद जो ये वाली पंक्ति दी गई इसको छोड़ करके जो अगली पंक्ति है इनके अगर केंद्रों को आप मिलाएंगे तो ये एक सरल रेखा में होंगे, यानी कि इस प्रकार से ध्यान दीजिए। इसी प्रकार से जो आपकी अगली वाली पंक्ति है यानी कि ये वाली, अगर इसको देखेंगे तो ये इससे मैच करेंगे इसके केंद्रों से। तो यहाँ पर ये स्थान क्या होते हैं, अवनमन, यानी कि जो अगली पंक्ति इसमें व्यवस्थित की जाएगी वो यहाँ पर जो है इन अवनमनों में उसके गोले आने चाहिए। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर इसमें आप किसी एक गोले के बारे में ध्यान दें तो जैसे कि मान लीजिए हम लोगों ने इस गोले के बारे में देखा तो ये गोला ध्यान दीजिए कितने गोलों के संपर्क में आ रहा है। अब ध्यान दीजिए एक ये गोला हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो ये गोला यहाँ पर जो है छह गोलों के संपर्क में आ रहा है। इसका मतलब इसकी जो उपसह संयोजन संख्या होगी वो कितनी होगी, छः होगी। यानी कि आप लिख सकते हैं यहाँ पर उपसह संयोजन संख्या, सह संयोजन संख्या बराबर छः। तो इसकी जो उपसह संयोजन संख्या होगी वो कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी। ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा अगर यहाँ पर हम लोग पैटर्न ध्यान दें तो इस पंक्ति के बारे में ध्यान दीजिए, जैसे कि इसको मान लिया जाए पंक्ति ए, तो अगली पंक्ति ध्यान दीजिए इससे अलग है, इसके अवनमनों में उसके गोले हैं, तो इससे आप क्या मान लेंगे, बी। इसी प्रकार से ध्यान दीजिए, अब जो अगली पंक्ति है वो इससे मैच कर रही है, तो इसका मतलब ये भी कैसा पैटर्न होगा, ए वाला। इसके बाद वाली पंक्ति इससे मैच कर रही है तो ये भी कैसा हो जाएगा, बी। इसका मतलब अगर इसका पैटर्न आप ध्यान दें तो ये A B A B pattern का संकुलन होगा। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर A B A B pattern का संकुलन, इस प्रकार का संकुलन इसमें होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, जो अभी यहाँ पर देखा गया था इस गोले के संपर्क में कितने गोले हैं, छह गोले। अगर इन सभी गोलों के केंद्रों को मिलाया जाए तो अब ध्यान दीजिए, जैसे कि इस गोले के केंद्र को हम लोग इससे मिला दें, इसी प्रकार ध्यान दीजिए इससे इसको मिला दिया जाए, फिर अगले वाले गोले के केंद्र को इससे मिला दिया जाए इस प्रकार से, फिर इसके बाद ध्यान दीजिए अगले वाले गोले के केंद्र को इस प्रकार से, इसके बाद इसको मिला दिया जाए और फिर लास्ट में इसको मिला दिया जाए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो एक संरचना बन रही है ये यहाँ पर एक षटभुज बन रहा है, यानी कि इसमें छह भुजाएं हैं, देख सकते हैं आप एक दो तीन चार पाँच छः। तो ये यहाँ पर ये बन गया आपका एक षटभुज, इससे हम लोग बोलते हैं षटभुज। तो यहाँ पर जो है इन सभी गोलों के केंद्रों को मिलाने पर षटभुज बन जाता है, इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं द्विविमी में षटकोणीय निबिड़ संकुलन। ये आप लोग याद रखिएगा। इसकी उपसह संयोजन संख्या कितनी होती है, छः होती है। इसके अलावा संकुलन कैसा होता है, A B A B pattern का होता है। तो इसमें आप लोग याद रखिएगा, इसमें जो दूसरी पंक्ति होती है इसे जो है पहली पंक्ति के संपर्क में इस प्रकार से रखा जाता है कि द्वितीय पंक्ति के गोले जो हैं वो पहली पंक्ति के गोलों के अवनमन में आ जाएं। इस प्रकार से आपको यहाँ पर व्यवस्थित करना है। तो अगर आप इसमें लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कि इसमें द्वितीय पंक्ति को प्रथम पंक्ति के संपर्क में इस प्रकार रखा जा सकता है कि द्वितीय पंक्ति के गोले जो है वो प्रथम पंक्ति के अवनमनों में जो है ठीक आ जाएं। जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है इस गोले का जो अवनमन है यहाँ पर ये दूसरा गोला जो है इसी पर आ रहा है। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर भी दो विमाओं का ही यूज हुआ है, एक इस विमा का यूज हुआ है, इसके अलावा एक जो है इस विमा का यूज हुआ है। इसलिए इसे हम लोग बोलते हैं द्विविमी षटकोणीय निबिड़ संकुलन, क्योंकि इसमें ध्यान दीजिए अगर यहाँ पर इस गोले के संपर्क में जितने गोले आ रहे थे उन सभी के केंद्रों को मिलाएंगे तो यहाँ पर क्या बन जाता है, षटभुज बन जाता है। इसलिए इसे हम लोग बोलते हैं द्विविमी में षटकोणीय निबिड़ संकुलन। तो ये आप लोग याद रखिएगा, इसकी उपसहसंयोजन संख्या कितनी होती है? छः होती है। इसके अलावा संकुलन कैसा होता है? ए बी ए बी पैटर्न का संकुलन होता है। इसके अलावा जो इसका थर्ड पॉइंट है वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।